Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है who were called the indentured labourers. तो इस क्वेश्चन का मतलब है किन लोगों को कहा जाता है indentured लेबरर, यानी कि लेबरर यानी क्या होता है स्टूडेंट्स, मजदूर। तो किन लोगों को कहा गया है indentured labourers. तो चलिए समझते हैं इसको आंसर से। तो स्टूडेंट्स, कॉलोनियल रूल के दौरान, कॉलोनियल रूल का मतलब होता है जब ब्रिटिशर्स जो है वो हमारे देश पे यानी कि इंडिया पे राज करते थे, तो उस पूरे समय को बोला गया है कॉलोनियल रूल। तो जब कॉलोनियल रूल का समय था, यानी कि जब ब्रिटिशर्स यानी कि अंग्रेज हमारे देश पे राज करते थे, तो उस समय बहुत सारे लोगों को काम के लिए अलग-अलग प्लेस पे भेजा गया था, जैसे कि फिजी, गुआना, वेस्ट इंडीज और भी अलग-अलग प्लेसेस पे काम के लिए भेजा गया था बहुत सारे लोगों को। और बाद में इन्हीं लोगों को, जिन लोगों को बाहर काम के लिए भेजा गया, उनको बोला गया indentured लेबरर, यानी कि इनको बोला गया इंडेंचर्ड मजदूर। तो एक्चुअली स्टूडेंट्स, इस वर्ड इंडेंचर का मतलब ये होता है कि एक फॉर्मल एग्रीमेंट साइन करवाना या एक बॉन्ड साइन करवाना जिसके अनुसार जो एम्प्लॉय है, जो लेबर है, जो मजदूर है, तो एक पर्टिकुलर टाइम ऑफ पीरियड के लिए, यानी कि जितना भी समय उसमें लिखा होगा एग्रीमेंट में, 3 साल, 5 साल, 7 साल, उतने सालों के लिए वो एम्प्लॉय वहां से काम नहीं छोड़ सकता है और जितनी भी सैलरी उसमें लिखी हुई होगी उतनी सैलरी पे उसको काम करना पड़ेगा। तो इस तरीके से इंडेंचर वर्ड का मतलब होता है एक फॉर्मल एग्रीमेंट साइन करना। तो इस तरीके से बहुत सारे लोगों को जिनको काम के लिए एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे भेजा गया, दूसरे कंट्रीज भेजा गया, उन्हीं लोगों को बाद में indentured labourers कहा गया है। और इन लोगों को एक कॉन्ट्रैक्ट के जरिए यानी कि एक एग्रीमेंट के जरिए ले जाया जाता है दूसरे कंट्री, और बाद में इन कॉन्ट्रैक्ट्स को, इन एग्रीमेंट्स को ही बोला गया इंडेंचर्ड, जैसे कि मैंने आपको बताया। एंड इसी वजह से, क्योंकि एग्रीमेंट के जरिए, एक इंडेंचर्ड के जरिए लेबरर्स को दूसरे देश ले जाया जा रहा है, इसी वजह से इन लेबरर्स को भी बोला गया indentured labourers, यानी कि इंडेंचर्ड मजदूर। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।